हेलो बच्चो आज हम बात करेंगे कोशन नम्बर 7 कोशन नम्बर 7 के अंदर आपको कोशन दे रखा है इस कोशन के अंदर आपको एक चीज दिया रखनी है इसमें common चीज निकालो देखो common चीज क्या है minus 3 और minus 3 कितनी बार है 2 times है 3 और 3 कितनी टाइमस है 2 times इसका मलब हमको यहां सब तो clear हो गया इसमें 2 limit put होईगी एक तो होईगी minus 3 और एक क्या होईगी 3 ठीक है x की जो limit लगेगी एक तो लगेगी minus 3 और एक 3 क्योंकि double double में से आप सिर्फ single होगे ठीक है यह कहता है कि minus 3 या minus 3 से छोटी value 3 से बड़ी value ठीक है तो सबसे पहले हम लेंगे add x is equal minus 3 clear है x is equal minus 3 left hand limit add x raise to minus 3 negative हो जाएगा left hand limit में क्या लेते हैं negative limit as raise to 0 function of minus 3 minus h minus 3 से कम value minus 3 से कम क्या है more less x plus 3 और यह जो x है f of x x की जगे आपको क्या put करना है limit minus 3 minus h plus क्या हो जाएगा यहाँ 3 हो जाएगा यहाँ तक clear है इसमें आप क्या करोगे limit h raise to 0 minus कम ले लेंगे 3 plus h plus क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा जब मोल्डेस के अंदर मेशा क्या रहती है value positive रहती है plus का 3 ठीक है limit हो जाएगी h raise to 0 6 plus h मेरे पास क्या निकलेगा 6 h की value put कर देंगे h raise to 0 दे रखिये h में 0 put किया तो क्या आजेगा यहाँ पर 6 आजेगा अब निकालेंगे हम right end limit right end limit add x raise to minus 3 plus is equal में limit minus 3 plus h ठीक है अब minus 3 plus h minus 3 से कम में तो लिया हमने यह minus 3 से क्या लेना है ज्यादा value तो minus 3 से तो ज्यादा हम इदर जा रहे हैं तो क्या हो जाएगा minus 2x minus 2x की जगे क्या हो जाएगा minus 3 plus h तो 6 minus का 2h h में 0 पुट किया तो क्या आजेगा 6 आजेगा right अब देखो left end limit and right end limit दोनों क्या आ रही है equal आ रही है तो हम आगे क्या निकालेंगे function of minus का 3 निकालेंगे function of minus का 3 अब minus 3 हम इसमें पुट करेंगे x के अंदर minus 3 plus का 3 plus 3 क्या आ जाएगा 6 तो लाश्ट में क्या लिखोगे left end limit is equal में right end limit is equal में function of x तो लाश्ट लाइन लिखी जाएगे इसमें f function is continuous ठीक है उतारिये लाश्ट लाश्ट स्प्रेस्कите for अब बात करेंगे कोश्चन नमबर एट कोश्चन नमबर एट में बोल रहा है अब हमने यह निकाल में एक value ले मैंने positive मेरे पस आगया one एक value मैंने negative मेरे पस आजएगा minus का यह दो चीज़े लिए one और minus का one यहां तक clear है यहां लिखोंगे when x अगर x की value बड़ी होती है किसे 0 से अगर x की value बड़ी होती है 0 से तो more less x किसके equal होता है x की equal when अगर x की value छोटी होती है 0 से तो जो more less x होता है वो किसके equal होता है minus x की equal होता है यह हमने plus one में भी किया था यह दो चीज़े भी अगर x की value 0 से अगर x की value बड़ी होती है किसे 0 से तो हमारा जो more less x होता है वो x की equal होता है अगर 0 से छोटी होता हो हमारा क्या होता है तो हम यह निकाल लेंगे जो value x की है ठीक है यहां क्या आजएगा x की value में हमारा क्या निकला था 1 दूसरे में क्या निकला minus का 1 और थर्ड आपको क्या दे रखा है 0 अब इन तिनों की condition से हम क्या निकाल लेंगे left hand limit right hand limit ठीक है f of 0 अब देखो left hand limit निकाल लेंगे ठीक है left hand limit सबसे पहले क्या निकाल लेंगे left hand limit left hand limit में क्या लेते हैं x add x raise to 0 minus is equal में limit हो जाएगी h की 0 function of 0 minus h हो जाएगा यहां पर function of 0 minus h देखो function of क्या हो गया 0 minus h 0 से क्या लेना है आपको कम लेना है 0 से कम 0 से कम में आपका function की value क्या दे रखी है minus का 1 तो इसका answer हो जाएगा minus का 1 ऐसे ही right hand limit लेंगे at x raise to 0 plus is equal में limit h raise to 0 function of 0 plus h यह बोलता है 0 plus h भी 0 से ज्यादा की value 0 से ज्यादा क्या है हमारे पास 1 है तो equal में क्या हो जाएगा 1 तो यह हमारा क्या हो left hand limit is not equal right hand limit write करिए अगला जो next question है ninth question x by में इसके मैं यह function बना दता हूँ ninth question के आगे आपको left hand limit और right hand limit आपको खुद निकालने पड़ेगी ठीक है आप वीडियो पोस करके लिख ले ना ठीक है next देखे question f of x दिया हुए आपको x upon में x by में more less x x less than 0 0 ठीक है अब देखो अब भी मैंने आपको बताया था इस में more less में एक value होती है x की एक होती है minus का x ठीक है x by में x लेंगे क्या निकलेगा 1 x by में minus का x लेंगे क्या निकलेगा minus का 1 निकलेगा ठीक है समझ गे तो हमार पर जो function of x हो जाएगा minus का 1 ठीक है उतारी है पिछला जो question किया था आप उसको पहले देखोगे उसके अगोडिंग करोगे इस question को आप देखें तो हमार निकलेगा next देखें अब देखिए इसके अंदर आपको सिर्फ लिमिट क्या लेनी है x की इक्वल 1 लेनी है लिमिट ठीक है लिमिट लो इसमें हम लेंगे सबसे पहले left hand limit at x हो जाएगी 1 negative is equal में limit h raised to 0 function of 1 minus h अब इसमें 1 minus h आपको put करना है इसके अंदर कैसे put करोगे 1 minus h 1 minus h negative है 1 से negative 1 minus h आप x के अंदर put करो एक चीज़ देखो इसके अंदर put होगी या इसके अंदर put होगी पहले हमने ये देखने है ठीक है अब देखो x की नेली देखने है 1 से कम यह है तो हम इसमें नहीं करेंगे इसके अंदर put करेंगे तो यहां हो जाएगा 1-h का whole square plus का 1 अब इसको solve करो 1 plus x square minus का क्या हो जाएगा 2h plus का 1 limit हो जाएगी h raise to 0 तो अब इसमें put कर देंगे h की value 0 put करा 0 इसमें हो गया तो मेरे पस क्या निकलेगा 2 निकलेगा ठीक है यह निकलेगी मेरे पास first equation ऐसे ही right hand limit at x raise to 1 plus हो जाएगा limit हो जाएगी मारे पास h raise to 0 function of 1 plus h function of 1 plus h तो अब इसके अंदर हमने क्या put करना है 1 plus h put करना है 1 plus h put करो किसके अंदर put करोगे x plus 1 के अंदर put करोगे 1 plus h करे limit हो जाएगी h raise to 0 1 plus h plus का क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा तो इसमें h 0 put करेंगे तो क्या निकल जाएगा 2 जाएगा तो मेरे पास क्या आ गया left hand limit is equal में right hand limit तो function the given function is continuous at x is equal में 1 करो right right ये तैंथ खोशन था विटा आगे देखिए 11 खोशन 11 खोशन में 10 खोशन था इसका second part दे रखा है आपको function of x x की power 10 minus का 1 upon upon नहीं है यहाँ है x square चीक है आगे दे रखा है x less than equal 1 and x greater than 1 वह ही हमने करना है सेम left hand limit add x raise to क्या हो जाएगा 1 minus is equal में limit h raise to 0 function of 1 minus h 1 से लेकर कम तक 1 से कम तक h raise to 0 1 minus h put कर दो इसके अंदर minus value हो जाएगी इसको solve करो अब इसको solve power 10 है आप solve ना करो इसमें 0 put ही कर दो direct 1 minus 0 की power 10 minus 1 1 की power क्या हो जाएगी 10 minus 1 तो मेरे पस क्या आजेगा equation number first 0 आभी second करेंगे इसके अंदर put right hand limit लेंगे add x 1 plus is equal में limit h raise to 0 h raise to 0 function of 1 plus h 1 plus h put करो square के अंदर 1 plus h का square हो जाएगा whole square हो जाएगा इसको solve किया 1 plus h square plus क्या हो जाएगा 2 h हो जाएगा ठीक है अब इसमें h की value 0 put करिए 1 plus 0 plus 0 मेरे पस क्या आजेगा 1 अब देखो दूसरी equation क्या बनी 1 इसमें left hand limit is not equal right hand this function is not continuous at x is equal में 1 write करिए जल्दी